हाई स्टुडेंट्स वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल गुडविल धन्वंत्री जवलपूर यह हमारा एजुकेशनल चैनल है जिसके थुरू हम एकाउंटेंसी और सीवीसी क्लास 12-11 से रिलेटेड वीडियो आप तक पहुचा रहे हैं तो सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि जिन स्टुडेंट्स ने इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब का बटन दबा कर प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आप तक हमारे द्वारा बनाये हुए एक नए नए वीडियो जो CVSC 12th, 11th Accountancy से रिलेटेड होंगे पहुंचते रहें आज के इस वीडियो में हम बात करना चाहेंगे Class 12th Accountancy 2020 का पेपर कैसा होगा किस पैटर्न से question पूछे जाएंगे आपको किस पैटर्न से answer लिखने है इस बारे में हम इस वीडियो में discuss करेंगे आपके Accountancy के पेपर में कुल 32 questions होंगे 32 questions होंगे जिन में 20 questions, multiple choice questions शामिल होंगे इन multiple choice questions में Choose the correct, fill in the blanks, true or false, single word answer वाले questions शामिल होंगे इन 20 objective questions के बाद 12 numerical questions आपके पेपर में होंगे ये question 3 marks वाले, 4 marks वाले, 6 marks वाले, तथा 8 marks वाले questions होंगे 3 marks वाले, 2 questions, 4 marks वाले, 2 questions, 6 marks वाले, 1 question, 8 marks वाले, 2 questions में आपके पास options आप लेवल होंगे आपको ध्यान देना है maximum marks लाने के लिए 20 marks वाले objective questions पर concentration होना जरूरी है और पेपर में highest marks लाने के लिए सभी प्रशनों को हल करना बहुत आवश्यक है आपके पेपर में Non-profit Organization Chapter से 10 marks Partnership Accounting से 25 marks Accounting for Companies से 15 marks तथा Analysis of Financial Statement से 20 marks के question पूछे जाएंगे तो students इस marks subdivision के हिसाब से आपको अपने paper की तैयारी करनी है और इन chapters से किस तरह के question पूछे जाएंगे इसके बारे में हम अपने अगले वीडियो में discuss करेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो like का बटन जरूर दबाएं और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe ना किया हो तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें कर दो हमारे चैनल करेंगे